हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का kanchan kitchen recipe में। तो आज हम आप सबके लिए बनाने जा रहे हैं गार्लिक ब्रेड रेसिपी, जो कि बहुत टेस्टी लगता है खाने में। और अक्सर हम ये सब चीज़ें जो है बाहर ही खाते हैं, घर में नहीं बनाते हैं। तो आप बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बनाऊंगी, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए। और पसंद आई ये रेसिपी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तब हम यहाँ पे लगभग छः से सात लहसुन को बहुत बारीक हम कट कर लिए हैं। आप देख सकते हैं बहुत छोटे छोटे पीसेज में जिसको कट किए हैं हम। और यहाँ पे हम चढ़ा दिए हैं तवा गैस पे। तो हम यहाँ पे तवा पे बनाएंगे गार्लिक ब्रेड। और यहाँ हम डाल दिए हैं एक चम्मच के लगभग बटर। और बटर को हम थोड़ा सा जो है गरम कर लेंगे। और यहाँ पे हम उसमें डाल देंगे लहसुन। और लहसुन को हम पका लेंगे। आप चाहे तो ऐसे भी कच्चा लहसुन भी डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा बटर के साथ भून देने से टेस्ट जो है बढ़ जाता है। तो हम यहाँ पे इसको पका लेंगे, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे इसको। और ये देखिए भुन गया है, बस इतना ही हमें भूनना है। तो हम यहाँ पे गैस कर दिए हैं बंद और हम इसको निकाल लेंगे। और ये देखिए लहसुन जो है गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो इसको हम निकाल लिए हैं। और यहाँ पे अब हम इसमें डालेंगे फिर से बटर। तो हम यहाँ पे एक चम्मच बटर डाल दिए हैं। और थोड़ी सी इसमें हम डाल रहे हैं धनिया का पत्ता, आधी चम्मच चिली फ्लेक्स और नमक यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। नमक अपने हिसाब से डालिए क्योंकि बटर में भी नमक होता है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हम यहाँ पे ले लिए हैं वाइट ब्रेड। ये देखिए दो ब्रेड लिए हैं। तो हम यहाँ पे इसको जो है साइड से कट नहीं किया, आप चाहे तो इसको साइड से कट भी कर सकते हैं या फिर ऐसे ही बना सकते हैं। तो हम यहाँ चढ़ा दिए गैस पे तवा और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बटर, बिल्कुल आधी चम्मच से भी थोड़ा कम ही। और इस पर हम जो है बटर ब्रेड को सेक लेंगे एक तरफ से, ज़्यादा नहीं सेकना है, थोड़ा सा ही हम इसको सेकेंगे। ये देखिए इतना ही इसको हमें जो है सेकना है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और इसी तरह से हम दोनों ब्रेड को जो है सेक लेंगे एक साइड से।
तो ये देखिए, दोनों ब्रेड को जो है हम यहाँ पे सेक लिए हैं। तब हम गैस कर देंगे बंद और यहाँ पे जो है ब्रेड जो हम सेक लिए थे, जिस तरफ़ से हम सेके थे उसको ऊपर की तरफ़ रखेंगे। और यहाँ पे जो हम लहसुन, बटर सबका जो मिस, मिश्रण तैयार किए थे उसको हम यहाँ पे लगा देंगे अच्छे से इस पर। तो इसी तरह से जो हम उस पर लगा लिए हैं और इधर हम गैस जो है जला दिए हैं और गैस का फ्लेम जो है लो रखें, मीडियम या फिर हाई हम नहीं रखेंगे। और इस पर हम डाल दिए थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल, आप चाहे तो बटर में भी, बटर भी डाल सकते हैं। और ले लिए यहाँ पे हम चीज़, तो हम यहाँ पे मोज़रेला चीज़ लिए हैं और इसको कद्दूकस कर लिए हैं। तो अब इसको हम इस पे जो है डाल देंगे चीज़ को अच्छे से। तो बहुत ही आसान है ये, खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बनाना भी है आसान। तो ये देखिए इसी तरह से हम यहाँ पे चीज़ जो है डाल दिए हैं। आप चाहे तो यहाँ पे और भी चीज़ डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो। तब हम ऊपर से यहाँ पे डाल दिए हैं थोड़ी सी चीली फ्लेक्स और अब इसको हम यहाँ पे डाल देंगे। और गैस का फ्लेम ध्यान रहे कि आप लो ही रखिएगा, मीडियम या फिर हाई नहीं। और तब हम इसको ढक देंगे, जिससे जो है किसी ऐसे बर्तन से ढक के इससे जो भाप जो है वो बाहर नहीं निकले। और तब हम यहाँ पे दूसरा ब्रेड जो है उसको हम तैयार कर लेते हैं, उस पर लगा देते हैं सारे मिश्रण। तो ये देखिए दूसरे पे भी हम सेम प्रोसेस से जो है सारे मिश्रण इस पे हम लगा दिए हैं। और यहाँ पे हम डाल देंगे फिर से चीज़। और चीज़ डालने के बाद डाल दिए हम यहाँ पे थोड़ी सी चीली फ्लेक्स। और आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर से भी डाल सकते हैं धनिया का पत्ता, देखने में और बढ़िया लगेगा। और ये देखिए तब तक हम यहाँ पे देख लेते हैं हमारा जो गार्लिक ब्रेड है वो तैयार हुआ है या नहीं, बना है या नहीं। तो ये देखिए तो हमारा सुपर टेस्टी गार्लिक ब्रेड जो है हो गया है बनके तैयार। तब हम इसको निकाल लेंगे।
और ये देखिए, यहाँ पे हम दिखाते हैं कि अंदर से भी कितना क्रंची ये बना है, इतना बढ़िया लग रहा है देखने में। तब हम इसको निकाल लेंगे प्लेट में। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा सुपर टेस्टी गार्लिक ब्रेड जो है हो गया है बनके तैयार। तब हम फिर से तवा पे डालेंगे थोड़ा सा तेल और यहाँ पे डाल देंगे हम दूसरा ब्रेड और इसको भी हम ढक के पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो चलिए तब तक हम इसको कट कर लेते हैं जो हमारा बन गया है। तो इस तरह से ये देखिए कट कर लिए हम। और ये देखिए हमारा चीज़ी गार्लिक ब्रेड जो है हो गया है बनके तैयार। तो मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है देख के ही, क्यों फ्रेंड्स आप सभी को भी आ रहा है ना। तो देर किस बात की है, आप लोग भी बनाना स्टार्ट कीजिए। रेसिपी आपके सामने है गार्लिक ब्रेड की। तो ये देखिए हमारा दूसरा गार्लिक ब्रेड भी हो गया है बनके तैयार। तब हम इसको निकाल लेंगे और इसको भी हम कट कर लेंगे। और ये देखिए हम नीचे से दिखा रहे हैं कितना क्रंची ये बना है और बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तब हम इसको भी कट कर लेंगे। और आप यहाँ पे चीज़ स्लाइस का भी यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए हम यहाँ पे इसको कट कर लिए हैं। तो चलिए हम थोड़ा सा इसको जो है सजा लेते हैं ताकि ये देखने में और भी बढ़िया लगे और खाने में तो लगता ही है टेस्टी। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए गार्लिक ब्रेड की रेसिपी। आप सभी ने तो देखा ही कि कितना आसान है इसको बनाना और बहुत ही जल्दी बन जाता है। बच्चे बड़े हर किसी को पसंद आएगा, बच्चे तो टूट पड़ते हैं इस पर। तो लीजिए फ्रेंड, हमारा स्ट्रीट स्टाइल गार्लिक ब्रेड है तैयार। तो आप सभी को ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जो लोग नए हैं वो लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए मेरे चैनल को और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी जो भी नई वीडियो जाएगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाएगी। तो चलिए मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में।